नमस्कार दोस्तों, Technical masti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Realme और vivo के दो बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है realme C33 और दूसरा हमारे पास vivo Y16। तो इन दोनों स्मार्टफोन की unboxing और comparison करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर, देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों के प्राइस जान लेते हैं। दोनों हमारे पास थ्री जीबी वेरिएंट हैं। तो realme C33 आपको मिलेगा आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में और हजार रुपए ऊपर खर्च करो तो vivo Y16 आपको मिल जाएगा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स पैकिंग को देखें तो येलो कलर के बॉक्स में आता है realme C33, लेकिन मोबाइल का डिजाइन कहीं नजर नहीं आएगा। Y16 में आपको मोबाइल का डिजाइन बॉक्स पर नजर आ जाएगा। व्हाइट कलर का ये बॉक्स है और दोनों बॉक्स के बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं, जिन्हें मैं आपको वीडियो में आगे बताता रहूंगा। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जरूर कर दीजिए। ऐसी वीडियोस मैं रेगुलर आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूँ। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं realme C33 से। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स जिसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual. इसके बाद नजर आता है स्मार्टफोन, इसे फिलहाल रखते हैं साइड में। अंदर आपको एक चार्जर अडेप्टर, ये चार्जर जो है वो आपको टेन वोल्ट का मिलता है, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ। और इसके बाद आपको एक व्हाइट कलर की यूएसबी केबल नजर आती है, लेकिन ये नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल है। इसके बाद vivo Y16 में सबसे ऊपर रखा हुआ है स्मार्टफोन, इसे भी फिलहाल साइड रख के अंदर आपको एक ट्वेल्व मंथ का warranty card, quick start guide, user manual. यहाँ पर भी आपको एक व्हाइट कलर का चार्जर अडेप्टर दिया गया है, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ टेन वोल्ट का चार्जर। इसके बाद यूएसबी केबल को देखें तो टाइप सी यूएसबी केबल आपको यहाँ पर मिल जाती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी काफी बढ़िया दी गई है। ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको नजर आएगा। दोनों स्मार्टफोन पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, लेकिन realme C33 पर पहले से कोई भी स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता है। vivo पर आपको पहले से स्क्रैच गार्ड लगा हुआ मिल जाता है। इन हैंड फील दोनों ही स्मार्टफोन हाथ में आपको काफी कंफर्टेबल, स्लिम और लाइट वेट फील होंगे। दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड में आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है, लेकिन बैक पैनल तो देखिए क्या कमाल की ग्लोसी फिनिशिंग आपको दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल में देखने को मिलती है। बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल दिए गए हैं। सबसे पहले realme C33 का हम बैक पैनल को करीब से आपको दिखाते हैं तो यहाँ लाइट रिफ्लेक्शन आपको काफी कमाल का देखने को मिल जाता है। काफी स्टाइलिश लुक लग रहा है। यहाँ पर Realme की ब्रांडिंग नीचे की साइड की गई है। वहीं हम vivo Y16 का बैक पैनल देखें तो इसमें भी आपको लाइट रिफ्लेक्शन काफी कमाल का देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको हल्की सी मैट फिनिशिंग फील होगी जहां स्क्रैचेस कम आएंगे, जबकि C33 का जो बैक पैनल है इस पर अगर आप विदाउट कवर यूज करते हो तो काफी जल्दी स्क्रैचेस आ सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप को एक बार यहां पर ध्यान से देखते हैं तो दो बड़े बड़े साइज के लेंस आपको नजर आ रहे होंगे, बिल्कुल एक जैसे लग रहे हैं दोनों स्मार्टफोन के जो कैमरा है दूर से देखने पर। तो realme C33 में जो प्राइमरी कैमरा है वो मिलता है आपको 50 मेगापिक्सल का, प्लस यहाँ पर 0.5 मेगापिक्सल का एक depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। वहीं vivo Y16 में आपको प्राइमरी कैमरा 13 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का micro sensor camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट में दोनों स्मार्टफोन आपको ड्रॉप नॉच के अंदर 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देते हैं। दोनों स्मार्टफोन के जो कॉर्नर है वो भी बिल्कुल फ्लैट दिए गए हैं, जहां पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नजर आएगी, प्लस पावर ऑन की भी यही है, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स और ऊपर की साइड सिम ट्रे मिलती है आपको vivo Y16 में। बाकी दोनों स्मार्टफोन में आपको सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए भी नहीं दिया गया है। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे आपको रियलमी में यहाँ मिलेगी और बॉटम में दोनों स्मार्टफोन में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल्स दिए गए हैं। दोनों स्मार्टफोन की पावर को भी ऑन कर लिया है और ब्राइटनेस को भी कर दिया है फुल। तो यहाँ पर आपको करीब से दोनों की डिस्प्ले को दिखाएं तो दोनों स्मार्टफोन में काफी कलरफुल ब्राइट डिस्प्ले आपको नजर आएगी। थोड़ी सी ब्राइटनेस ज्यादा Y16 की लगेगी। 450 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है आपको vivo Y16 में और 400 निट्स की ब्राइटनेस C33 में दी गई है। दोनों स्मार्टफोन के एज और बेजल्स को देखें तो नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा आपको नजर आती है, लेकिन कॉर्नर आपको काफी थिक नजर आएंगे। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन के आइकन आप देख सकते हैं। यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही यहाँ पर आपको सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। प्री इंस्टॉल ऐप दोनों ही स्मार्टफोन में काफी सारे आपको मिल जाएंगे। हालांकि अनवांटेड ऐप्स को आप फोन से रिमूव भी कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। टच काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाता है दोनों स्मार्टफोन का। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले साइज की, तो 6.5 इंच की HD plus IPS LCD C33 में और Y16 में आपको 6.51 इंच की HD plus IPS LCD दी गई है। दोनों का aspect ratio twenty to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 270 PPI की दोनों स्मार्टफोन में मिलती है। इसके अलावा 164.2 मिलीमीटर की हाइट आपको realme C33 में और 163.9 मिलीमीटर की हाइट आपको Y16 में मिलती है। रियलमी में आपको 8.3 mm की थिकनेस और 8.1 mm की थिकनेस Y16 में मिलती है। वेट की बात की जाए तो 187 ग्राम का C33 और vivo Y16 है 183 ग्राम का। दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। दोस्तों आप सेटिंग पे नजर डालेंगे, C33 से हम शुरुआत करेंगे तो इसकी सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे तो अंदर जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां आपको नीचे की साइड अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। इसे हम ओपन करें तो इसमें आपको Realme UI version S edition दिया गया है, एंड्रॉइड वर्जन 12 मिलता है, प्रोसेसर 1.82 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर और चिपसेट आपको इसमें ना ही क्वालकॉम का ना ही मीडियाटेक का, इसमें आपको यूनिसोक का चिपसेट मिलता है, Unisoc T six one two, twelve N M का फैब्रिकेशन और ग्राफिक माली जी फिफ्टी सेवन के दिए गए हैं। Three GB RAM L P D D R four X की, थर्टी टू जीबी का internal storage, expandable memory one terabyte तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं और स्टोरेज टाइप यूएफएस 2.2 का आपको इसमें दिया गया है। वहीं पर हम vivo Y16 की सेटिंग को भी ओपन करते हैं तो यहाँ जो सेटिंग का इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। फन टच ओएस इसमें 12 आपको मिलता है, 2.3 पॉइंट का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट आपको इसमें MediaTek Helio P thirty five का दिया गया है। Three GB RAM thirty two GB का इंटरनल स्टोरेज, एक्सपेंडेबल मेमोरी इसमें भी आप वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। Storage type E M M C five point one का, ट्वेल्व एन एम का fabrication, graphic power V R G eight three two zero के आपको इसमें मिलते हैं। एक छोटा सा कंपैरिजन दोनों स्मार्टफोन के कैमरा का करें तो यहाँ पर जो कैमरा क्लैरिटी है थोड़ी सी बेस्ट क्लैरिटी आपको सी थर्टी थ्री के कैमरा से नजर आएगी, लेकिन जो वाई सिक्सटीन का कैमरा है वो पूरी टक्कर दे रहा है सी थर्टी थ्री के फिफ्टी मेगापिक्सल के कैमरा को। और ये है दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा। तो सेल्फी कैमरा भी आपको दोनों स्मार्टफोन के लगभग एक जैसे, थोड़ा सा बेटर मुझे यहाँ पर वाई सिक्सटीन का कैमरा लगा क्योंकि इसमें थोड़े से कलर्स बेटर आपको मिल जाते हैं realme C33 के मुकाबले। हालांकि दोनों में आपको नॉर्मल फाइव मेगापिक्सल का कैमरा ही दिया गया है। जूमिंग देखें तो सी थर्टी थ्री के कैमरा से आप जूम नहीं कर पाओगे, लेकिन वाई सिक्सटीन के फ्रंट सेल्फी कैमरा से आप टू एक्स तक जूम भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे नौ और दस हजार रुपए की कीमत में आने वाले दो बहुत ही बढ़िया स्टाइलिश स्मार्टफोन। दोनों ही स्मार्टफोन अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं, लेकिन दोस्तों बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं vivo Y16 की। तो मोबाइल मुझे डिजाइन कमाल का है, प्रीमियम फिनिशिंग यहाँ पर दी गई है, कैमरा सेटअप काफी कमाल का है, टाइप सी का सपोर्ट मिल जाता है, डिस्प्ले क्लैरिटी काफी कमाल की है। दस हजार रुपए हम खर्च कर रहे हैं और आपको इसमें ना ही फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है, MediaTek Helio P thirty five का एक आउटडेटेड चिपसेट दिया गया है, थोड़ा सा बेटर यहाँ पर प्रोसेसर आपको मिलना ही चाहिए था। अठारह वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता तो और बढ़िया रहता, साथ ही नाइनटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता तो और भी बढ़िया रहता। दस हजार रुपए के लायक का होना चाहिए था स्मार्टफोन को, सिर्फ डिजाइन दे देने से ही सब कुछ नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ी सी कमियां रह गई, मेरे हिसाब से तो इसे नौ हजार रुपए का होना चाहिए था। वहीं बात करें realme C33 की, तो नौ हजार रुपए की कीमत में ये भी बहुत बढ़िया स्मार्टफोन है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखिए टाइप सी का सपोर्ट आपको इसमें नहीं मिलता है, फुल एच डी प्लस डिस्प्ले भी आपको इसमें नहीं दी गई है, सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट आपको इसमें दिया गया है, तो यहाँ भी थोड़ा इंप्रूवमेंट की जरूरत थी।